नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, शरीर में मचती है अगर झुनझुनी तो समझ लीजिए आपको भी है ये बीमारी। जी हाँ, आज का हमारा यह टॉपिक है, शरीर को स्वस्थ रहने के लिए हर प्रकार के पोषक तत्व की आवश्यकता होती है। इन्हीं में से एक पोटेशियम नामक तत्व भी होता है। अगर शरीर में इसकी कमी हो जाती है तो कई प्रकार के रोग और विकार मनुष्य के शरीर को घेर लेते हैं। शाकाहारियों में पाई जाती है इन पौष्टिक तत्वों की कमी। इसके कमी की वजह से कई लोगों को तनाव भी हो जाता है। इसीलिए आपने देखा होगा कि तनावग्रस्त लोगों को काला नमक डालकर केला खाने की सलाह दी जाती है। आइए जानते हैं कि पोटेशियम की कमी से शरीर में और क्या-क्या दिक्कतें हो सकती हैं। मांसपेशियों की कमजोरी। अगर आपको आए दिन मांसपेशियों में दर्द, ऐंठन और टीस रहती है तो समझिए कि आपकी बॉडी में पोटेशियम की कमी है। झुनझुनी मचना। शरीर के कुछ अंगों में हमेशा झुनझुनी मचना पोटेशियम की कमी के कारण होता है, क्योंकि पोटेशियम ही आपके तंत्रिका तंत्र को नियंत्रित करता है। मानसिक दबाव। पोटेशियम की कमी से मानसिक दबाव होने लगता है और कई बार व्यक्ति तनाव में रहने लगता है। अवसाद की स्थिति में पोटेशियम की कमी ही कुछ हद तक जिम्मेदार होती है। इसके अलावा कब्ज। पोटेशियम की कमी से व्यक्ति को कब्ज की शिकायत हो सकती है, क्योंकि पाचन प्रक्रिया सुचारू नहीं हो पाती है। दिल तेजी से धड़कना। पोटेशियम की कमी शरीर में होने पर हृदय सामान्य रूप से न धड़ककर बल्कि तेज गति से धड़कता है, क्योंकि हृदय की मांसपेशियों में संकुचन आ जाता है। हाइपरटेंशन होना। शरीर में पोटेशियम कम होने पर रक्त वाहिकाओं में समस्याएं आने लगती हैं और मस्तिष्क तक रक्त का संचार अच्छे से नहीं हो पाता है और व्यक्ति को सोचने एवं समझने में दिक्कत होती है और उसे उलझन होने लगती है। यह एक गंभीर स्थिति होती है। इसके अलावा मितली आना। जी हाँ, अगर आपको बिना वजह ही मितली आती रहती है तो पोटेशियम की कमी आपके शरीर में हो चुकी है। आपको शीघ्र ही शरीर में पोटेशियम तत्व भरपूर करने वाले खाद्यों को खाने की आवश्यकता है। जी हाँ दोस्तों, तो देखा आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए एक ऐसी जानकारी लेकर के आए थे जिसके सहारे यानी कि जिसे जानने के बाद अपने आप कुछ एक रोगों पर नियंत्रण पा सकते हैं। जी हाँ, झुनझुनी जो आती है आपकी बॉडी में या फिर मांसपेशियों में दर्द रहता है, उसकी मुख्य वजह है पोटेशियम की कमी। इसीलिए आपको ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन करना चाहिए जो पोटेशियम से भरपूर होते हैं। तो ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।